Hey hello everyone, Abhinav नाम है मेरा, स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप लोगों का आपके अपने YouTube channel maths by Abhinav Rajput में और समापन 1.0 में। ओके, आज हम लोग ज्योमेट्री की लास्ट क्लास करने वाले हैं। आज Day-23 है, इसके बाद 13 वीडियोस और आएंगी और उसके बाद मैं कह सकता हूं या आप कह सकते हो कि आपका सिलेबस अच्छे से रिवाइज हो गया है। ओके, आज की क्लास में आपको शायद साउंड की थोड़ी प्रॉब्लम दिखे आपको, बिकॉज कि मेरा जो मेन सिस्टम है वो खराब हो गया है, तो मैं इसको लैपटॉप पे शूट कर रहा हूँ। ओके, और लैपटॉप होने के कारण क्या है, मेरा माइक्रोफोन भी चेंज हो गया। आज आप देखोगे वो नहीं लगा मेरे पास, ठीक है, जस्ट बिकॉज कि आ, वो लैपटॉप वो सिस्टम से कनेक्ट रहता है। ओके, तो आज की जो माइक्रोफोन है उसकी क्वालिटी थोड़ी लो है, हालांकि कैमरा वही है, तो ऑडियो क्वालिटी शायद आपको लो लगे, मतलब ये खराब नहीं है मेरा माइक्रोफोन, ये भी बहुत महंगा है, ठीक है, लेकिन वो वाला जो है वो और महंगा है, वो बहुत अच्छा है। ओके, जिससे हम रेगुलर शूट करते हैं। ओके, तो अगर थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आती भी है तो प्लीज थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना, ठीक है, रोज नहीं होता है, मैंने कंप्लेन आज ही डालूंगा। देखो एक तो देखो सोचो सुबह आप 6 बजे उठते हो ये वीडियो शूट करने के लिए, मैं 6 बजे उठता हूँ अप्रॉक्स, ठीक है, और मैं ये सेशन लेता हूँ रोज, जो आप रात में देख रहे होते हो मैं उसको एक्चुअली मॉर्निंग में शूट करता हूँ, और सुबह सुबह आपको पता चले कि सिस्टम ऑन नहीं हो रहा, ठीक है। तो हालांकि हमने बैकअप भी प्लान कर रखा होता है इसके लिए कि अगर इन केस इधर उधर कुछ हो तो क्या कर सकते हैं हम लोग। अब देखो आ, आज हम लोग बेसिकली ज्योमेट्री करने वाले हैं, चौथी क्लास है ज्योमेट्री की, ठीक है, 24 अगस्त, ठीक है। बहुत बच्चे बोल रहे हैं सर 2 वीडियो डाल दो, 3 वीडियो डाल दो, 1 वीडियो डाल दो। अभी तक मैंने किसी की नहीं सुनी, अभी तक मैं वही करता आया हूँ जो मैं चाहा हूँ, लेकिन आज के बाद से आपको हर रोज मैं पूरी कोशिश करूंगा 1 से 2 क्लासेस दूं अगर हो पाता है तो, ठीक है। देखो गारंटी मैं किसी की नहीं ले रहा हूँ बिकॉज की it's quietly difficult for me कि मैं वीडियो शूट करूँ 2-2 3-3 दिन में, मेरे से हो नहीं पाते इतने। उसका मेन रीजन है, मैं आपको अपना शेड्यूल बता देता हूँ। मैं मॉर्निंग में 6 साढ़े छह बजे उठता हूँ, आप लोगों के लिए एक क्लास शूट करता हूँ। ओके, 8:30 बज जाते हैं, 8 बज जाते हैं उसको एडिट करने में वगैरह वगैरह में। ओके, और देन मैं ऑफिस जाता हूँ, ऑफिस से 6 साढ़े छह बजे आता हूँ मैं। ओके, पास में ही ले रखा है मैंने घर, सवा छः साढ़े छः तक आता हूँ, फिर मैं आधे एक घंटे में घर पे रेस्ट करके चाय वाय पी के जिम जाता हूँ, 9 बजे आता हूँ, फिर मैं सेशन देता हूँ। ओके, या फिर कंटेंट्स वगैरह बनाना, और ये करते करते मेरा रात को 12 बज जाता है। ओके, तो आप सब समझ रहे हो कि अगर मैं 2 वीडियो शूट करूँ ना तो फिर कंटेंट बनाने में ऐसा नहीं है कि हमारे पास एक टाइपिस्ट है मैं उसको बोलूँ और वो करके दे दे, सब खुद से करना होता है। सारे क्वेश्चंस मैं खुद से ही इकट्ठे करता हूँ बिकॉज कि आई रियली डोंट थिंक कि कोई मेरे लिए इतना अच्छा कंटेंट बना पाएगा जो मैं खुद से बनाऊँ। तो थोड़ा सा आप लोग भी एडजस्ट कर लिया करो। देखो आज हम लोग बेसिकली जो आखिरी के कुछ पार्ट्स रह गए हैं वो करने वाले हैं। ओके, और आपको पता है रेफरेंस के लिए हम लोग अग्रवाल एग्जाम कार्ड की बुक यूज करते हैं। बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, यहीं से मैंने क्वेश्चंस उठाए हैं, आप चाहो तो वहां से बाय कर सकते हो। ओके, देखो आज का पहला जो टाइप है वो है question related to alternate angle. देखो ऑल्टरनेट एंगल क्या होता है।
सो, रोज ना कैमरे के साथ में सिस्टम है, वहां मैं देखता हूं अपने आप को, लेकिन आज मेरा लैपटॉप नीचे है तो मेरी नजर बार बार वहां जाएगी, ठीक है। हमें क्रॉस चेक करते रहना पड़ता है, साउंड आ रहा है नहीं आ रहा। अदरवाइज कई बार ऐसा होता है कि आप पूरा वीडियो शूट कर लेते हो और साउंड ही नहीं आया। देखो जैसे ये मैंने एक सर्कल बना दिया, ठीक है, ये मैंने एक सर्कल बना दिया, यहां से एक टेंजेंट बना दिया, ठीक, यहां से मैं एक टेंजेंट बना देता हूं। समझना ये ऑल्टरनेट सेगमेंट रूल क्या है। एक सेगमेंट बना दिया मैंने, जैसे ये ए बी एक क्या है, सेगमेंट है। समझना ए बी से मान लो एंगल बन रहा है थीटा, कितना बन रहा है, थीटा। अगर मैं एक और सेगमेंट बनाऊं, फॉर एग्जांपल देखो इस थीटा से या इस ए से ना दो लाइन कनेक्ट है, एक ये वाला लाइन और एक ये वाला लाइन, ठीक है, ये वाला लाइन और ये वाला लाइन। तो इनको छोड़ के देखो एक इसके टच में है और एक इधर है। ये वाला जो होता है ना, ये ये होता है ऑल्टरनेट सेगमेंट। तो ये थीटा जो है ना, ये इसके इक्वल होगा, ये थीटा इसके इक्वल होगा। ध्यान रखना ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम यही बताता है। तो ये किसके इक्वल होगा, जैसे अगर ये y है तो ये y हो जाएगा, और ये तो आपको पता ही है 180 माइनस y माइनस थीटा। ये होता है हमारा alternate segment theorem. Okay, alternate segment theorem यही बताता है कि टेंजेंट से ध्यान रखना, बहुत बच्चे क्या करते हैं ना, इसमें कंफ्यूजन कहाँ आ जाती है, जैसे फॉर एग्जांपल एक टेंजेंट बना दिया है, ओके, सेंटर से लाइन खींच दिया, ठीक है, तो और एक सेगमेंट ये बना दिया। बच्चे ना इसको काउंट करते हैं या इसको काउंट करते हैं, ध्यान रखना ऑल्टरनेट सेगमेंट बोले तो ये वाला पार्ट जो होगा, ठीक है, अगर ये वाला पार्ट होगा तो दैट मीन्स की देखो अगर आप ये सेंटर वाला ले रहे हो तो ये वाला इसके इक्वल होगा, ध्यान रखना। और बाकी आपको पता होना चाहिए कि सेंटर से 90 डिग्री का एंगल बनता है, ठीक है, सेंटर से 90 डिग्री का एंगल बनता है। अब क्वेश्चन स्टार्ट कर सकते हैं। देखो आज का पहला क्वेश्चन क्या है, in the following figure MN is a tangent. देखो एमएन क्या है, टेंजेंट है, और ए बी सी कितना है, 42 है। Find the measure of M A B. देखो हमें ना एम ए बी इसका मेजर निकालना है, ये वाला। बताओ कैसे निकाला जा सकता है। सो, देखो एक तो ये 42 है, समझना ये कितना है, 42 है, और क्योंकि अभी मैंने बताया था ना अगर सेंटर से खींचू तो ये 90 डिग्री होता है, तो ये एक बात बताओ तो ये 90 हो जाएगा, ये 90 हो जाएगा ना, ये या यूं कह लो कि ये वाला भी 90 होगा, ये वाला भी 90 होगा, ये वाला भी 90 होगा। अभी हमारे पास सिर्फ और सिर्फ यही दे रखा है कि ये 42 है और ओबीसी जो है या फिर ये जो बीसी है ना, ये एक डायमीटर है। अब समझो ये वाला एंगल निकालना है हमें, ये इसके इक्वल होगा। अगर मैं ये निकाल दूं ना तो काम चल जाएगा। ये 42 है, आपको ये बताना चाहिए ये भी 42 होगा।
ये कितना होगा? 42 होगा। समझना, ये 42 है और बीसी क्या है? एक डायमीटर है। बीसी क्या है? एक डायमीटर है। आई होप आप इसको देख पा रहे हो, बीसी एक डायमीटर है। तो अगर आपको इतना तो पता होगा कि अगर एक डायमीटर से कोई भी एंगल बनता है ना तो 90 डिग्री का होता है। तो मैं इसको भी 90 कह सकता हूं। ये कितना है? ये 90 है। एक बात बताओ, ये 92 है और ये ऑल्टरनेट सेगमेंट लगा के ये हमने 42 निकाल दिया। ओके, तो अगर ये 90 है और ये वाला 42 है तो ये वाला यहां से निकल जाएगा, कितना आ जाएगा? 48। क्यों? क्योंकि तीनों का सम देखो 90 plus 42 plus M A B is equal to 180। तो अगर मैं 90 प्लस 132 घटा दूं 180 में से, क्या आएगा? 48, और एम ए बी जो है ना वो 48 आ जाएगा। ओके, आई होप आपको ध्यान आ, समझ में आया होगा क्या किया हमने। इसी को हम ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है देखो, A B is a chord to a circle and P A T is a tangent. देखो ए बी एक कॉर्ड है और पी ए टी, समझो पी ए टी एक टेंजेंट है। पी इधर आएगा या इधर अभी पता चलेगा आपको। उससे पहले देखो बी ए टी 75 है। देखो बी ए टी इधर ले लेते हैं, क्यों? क्योंकि ये दिख रहा है 75 है। अगर मैं इधर लूंगा ना तो वो कुछ ज्यादा ही हो जाएगा, तो 75 से ज्यादा होगा। तो बी ए टी कितना है? 75 है। और B A C, B A C 45, C being a point on circle, C एक पॉइंट है सर्कल पे, और इस तरीके से कि बी ए सी कितना है? 45, ये 45 है, ध्यान रखना। अब अगर मैं इसको मिला दूं, समझना, अगर मैं इसको मिला दूं तो ये कितना आएगा? 75। इसी को तो ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम कहते हैं ना। देखो अगर ये 75 है तो ये 75 है, सिंपल सी बात है। देखो इससे दो लाइन, ए से दो लाइन कनेक्ट है, ठीक है, और दो ऑल्टरनेट सेगमेंट होता है जो उसके जैसे देखो ये सेगमेंट है ना, और मैंने यहाँ सेंटर मान लिया, ओके, तो इसके अलावा जो दूसरी जगह सेगमेंट में बनेगा ना दूसरी साइड, ठीक है, उसको हम ऑल्टरनेट सेगमेंट बोलेंगे, ठीक है। इसको इस तरीके से याद रखना। तो अगर ये 75 है तो ये भी 75 है, ये 45 है, 120 हो गया, तो ये कितना आ जाएगा? 60, क्योंकि इन तीनों का सम 180 होता है। क्या पूछा आपसे? आपसे ए बी सी ही पूछा था, ठीक है। अगर ये आता है आप कर लोगे, नहीं आता है तो आप हिला भी नहीं पाओगे, इसीलिए ये सारी चीजें आपको आनी चाहिए। ज्योमेट्री की यही खासियत है कि आइदर आपसे होगा या नहीं होगा। जैसे इसी क्वेश्चन को ले लो, O is the centre of the circle, find major sector. आप, आपसे पूछा ये वाला एंगल, मतलब ये एंगल कितना होगा, आपसे ये एंगल जानना चाहता है। देखो ये एंगल आप तब निकाल सकते हो जब ये पता हो आपको, बस इतना पता है 38 है। एक बात बताओ, अगर मैं एल और इससे एक यहाँ पे मान लो लाइन खींच दिया मैंने B, L B T, okay, अगर ये 38 है तो ये भी तो 38 होगा ना, Alternate segment theorem, okay, alternate segment theorem. और अगर ये 38 है तो ये 76 होगा। कैसे भैया? देखो सेगमेंट पे एलटी क्या है, एक सेगमेंट है, सरकमफ्रेंस पे जो भी एंगल बनाएगा ना सेंटर पे उससे डबल बनाएगा। अगर ये 38 है तो ये 76 आएगा। बताओ ये 76 है तो ये कितना होगा, 360 माइनस 76, 284। देखो कहीं पे है क्या, वही इसका आंसर होगा। ये इतना आसान है अगर आपको आता है तो, नहीं तो फिर तो आप बहुत परेशान हो गए। अगला देखो, 2 secant are draw to a circle from an external point. जब 2 सेकंड या फिर एक टेंजेंट खींचा जाता है तो क्या होता है? कुछ तो होता होगा। क्या होता है समझो। मान लो ये एक सर्कल है, मैंने 2 पॉइंट ले लिए, सॉरी सेकंड लेना ना, सेकंड को हम हिंदी में छेदक बोलते हैं ना। देखो सेकंड होता है एक कॉर्ड जो आगे बढ़ जाए और यहाँ जाके टच करे। जैसे देखो ये ए बी है, एक कॉर्ड था, ये सी डी है, एक कॉर्ड था, इसको मैं आगे बढ़ाया पी तक और पी पे जाके मिल गया, तो इसको हम बोलेंगे बेसिकली सेकंड। ये जो सेकंड है ये भी सेकंड है, सेकंड कहाँ पे मिल रहा है, पी पे। तो इसका सिंपल सा केस होता है कि P A into P B is equal to P C into P D. Okay, ध्यान रखना दो कोड कभी भी इंटरसेक्ट होगा ना तो यही रूल फॉलो होगा। यहाँ बाहर आ, बाहर हो रहा है, अगर ये अंदर होता तो, जैसे अगर अंदर भी दो कोड इंटरसेक्ट करे, जैसे ये ए बी है, ये सी डी है और ये इंटरसेक्ट हो रहा है पी पे, तो रूल यही अप्लाई होगा, P A into P B is equal to P C into P D. ध्यान रखना पी सब में कॉमन है, यहाँ पे भी देखोगे पी हर जगह है। ओके, तो simple P B into P A, A B नहीं होगा क्योंकि देखोगे कहीं पे भी ए बी की बात नहीं हो रही, पी हर जगह आना चाहिए, इससे याद रहेगा आप। ठीक है, तो दो कोड अंदर इंटरसेक्ट करे तो भी यही रूल, बाहर अगर इंटरसेक्ट करे तो भी यही रूल। ठीक है, बस फर्क यही आ जाता है कि पीबी और पीए जो होता है ना, बेसिकली पीए सॉरी हाँ पीए कह सकते हो कि पीबी प्लस एबी हो। ओके, तो दो सेकंड जब बाहर टच होता है तो ऐसा कुछ होता है। आई होप क्लियर होगा। और इसी में एक और पॉइंट आ सकता है, जैसे फॉर एग्जांपल एक सेकंड हो, जैसे ये एक सेकंड है ए और बी, और मान लो यहाँ से मैंने ना एक टेंजेंट खींच दिया पी सी। ओके, पी सी क्या है, एक टेंजेंट है, तो उस केस में क्या होता है कि जो पी सी स्क्वायर होता है, ध्यान रखना पी सी स्क्वायर वो पी ए इंटू पी बी के बराबर होता है। ओके है, आई होप क्लियर होगा। ये सारी चीजें हमने बहुत डिटेल में पढ़ी है अपने Prime Time 2.0 में, बट अभी हम लोग रिवीजन कर रहे हैं। देखो क्या है, chord AB and CD of a circle when produce meet at point P। Chord AB और CD जब आगे बढ़ाया जाता है, देखिए AB एंड CD, तो वो P पे मिल रहा है। दे क्या रखा है, AB दे रखा है 6.3, BP दे रखा है 4.5।
एंड CD, CD कितना है 3.6। Then find the length of PD। आपसे पूछा गया बताओ PD कितना होगा। बच्चे क्या करते हैं ना, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं और फिर देखते हैं आंसर नहीं आ रहा। ऐसी गलती नहीं करना। हमें क्या पता है, हमें बस इतना पता है कि PB इंटू में PA is equal to PC into में PD, ये बराबर होगा। तो देखो PB कितना है हमारा 4.5, PA कितना हो जाएगा तो 6.3 प्लस 4.5 10.8। PC कितना है, PC हो जाएगा x प्लस में x पॉइंट, x प्लस में 3.6 और PD कितना है x। ओके, इसे सॉल्व करना है हमें, ठीक है। थोड़ा टफ नहीं कर दिया इन्होंने, ये वाला देना चाहिए था इनको, कोई दिक्कत नहीं है। इसको सॉल्व करोगे आ जाएगा आंसर। देखो अब इसको हम सॉल्व कैसे कर सकते हैं, इसको रफ कर देता हूं, अब तो इसका काम है नहीं। देखो जब कभी भी ना टफ सा लगे ना, इसको ना हम फैक्टर कुछ बना सकते हैं कि x की ऐसी क्या वैल्यू पुट करूं मैं कि बराबर आ जाए, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे ये देखो, इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, 0.9 ना, 0.9 अगर कॉमन ले लूं तो यहाँ 5 आ जाएगा, यहाँ 12 आ जाएगा, इक्वल टू x प्लस 3.6 इंटू में x। देखो एक ऑप्शन है हमेशा सॉल्व करने का जो हम कर सकते हैं सीधा, एक है ऑप्शन पुट करने का। देखो अगर मैं 5.4 पुट कर दूं, ठीक है, ये कुछ बारह पांच सत्रह, सत्रह इंटू में नौ कितना होता है, अरे यार बट ये ओ, ओ सॉरी सॉरी सॉरी, ये तो मल्टीप्लीकेशन था यार, मैंने ऐड कैसे कर दिया। 4.5 इसको मल्टीप्लाई करते हैं पहले। देखो 4.5 को 10 से किया तो 45, और 4.5 को 8 से करेंगे तो 3.6, ठीक है, 45 इंटू में 8 360 होता है ना, तो 48.6 आ जाएगा ये। ओके, अब देखो x की क्या वैल्यू पुट कर सकता हूं। अगर मैं 5.4 पुट करूं, देखो पांच चार छह तीन नौ, नाइन इंटू फाइव, देखो 5.4 ही सेटिस्फाई कर रहा है, नौ पचे पैंतालीस छत्तीस, तो 5.4 पे सेटिस्फाई हो रहा है। क्या कोई और वैल्यू पे भी सेटिस्फाई होगा? नहीं होगा। देखो 3.5 पे तो पहुंच नहीं पाओगे, ये इसका आंसर है फिर, ठीक है, 5.4। दूसरा तरीका हमेशा इक्वेशन बना के, बट इसमें इक्वेशन बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, ओके, तो इसको इग्नोर करना। क्वेश्चन नंबर 78 देखो, chord AB and CD of a circle intersect externally at P। देखो सेम क्वेश्चन है, A B and C D कहां इंटरसेक्ट हो रहा है? P पे। अगर ए बी की लेंथ सेवन है और सी डी की लेंथ कितनी है? वन है, तो what will be the fifty percent of P A? P A का फिफ्टी परसेंट कितना होगा? बट इन्हें नहीं लगता कि एक चीज और देना चाहिए था। ए बी सेवन है, सी डी वन है, पी ए का फिफ्टी परसेंट क्या होगा? तो यहाँ पे पी बी और पी ए तो पी बी तो चाहिए होगा। इसको एक्स मानोगे, इसको वाई मानोगे। क्वेश्चन इनकम्प्लीट सा लग रहा है मुझे तो। X into x plus seven is equal to y into y plus one, ठीक है, तो x प्लस सेवन का टेन परसेंट। देखो ये क्वेश्चन कंप्लीट है, इनकम्प्लीट है। क्यों इनकम्प्लीट है? क्योंकि आपको ना इनमें से आइदर पीडी भी तो चाहिए होगा ना, तो इस क्वेश्चन में पीडी गायब है इसलिए, वरना क्या ना यहाँ इक्वेशन बन जाएगा, इक्वेशन बनेगा आंसर नहीं आएगा। तरीका वही है, आपको तरीका पता होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन इनकम्प्लीट है, अगले पे चलते हैं। आगे देखो, a tangent and a secant. अभी जो मैंने बताया था, एक टेंजेंट अगर एक सेकंड से बाहर मिलता है तो क्या होता है? क्या कह रहा है? A tangent is draw from point P to a circle. P से लेके एक सर्कल तक एक टेंजेंट बना दिया गया है, which meets the circle at T। कहां टच कर रहा है? PT पे, such that PT is equal to ten point five। PT की लेंथ कितनी है? टेन पॉइंट फाइव। ओके, आगे देखो, a second PAB। देखो PAB का मतलब है पहले वो A पे टच कर रहा है फिर B पे टच कर रहा है। A second PAB intersect the circle in A and B। PA कितना है? सेवन। Find the length of AB। आपको AB निकालना है, AB को X मान लेते हैं। तो मुझे इतना पता है कि PT स्क्वायर जो होता है ना वो PA इंटू PB होता है। ओके, PT कितना है? Ten point five, ten point five into ten point five. PA कितना है? सेवन। PB कितना है? नहीं पता, ठीक है। PB तो निकालना है, x प्लस सेवन आएगा मेनली, उसमें से सात घटा दोगे तो PB आ जाएगा। ओके, नाउ अब देखो सात से कट करते हैं, वन पॉइंट फाइव, पीबी यहां से आ जाएगा, टेन पॉइंट फाइव को वन पॉइंट फाइव से करोगे तो five point two five, fifteen point seven five, ठीक है। देखो पीबी आ जाएगा आपका फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव, इसमें से सात घटा दो, ठीक, इसमें से सात घटा दो तो पीए आ जाएगा, सॉरी ए बी आ जाएगा कितना? एट पॉइंट सेवन फाइव, ये इसका आंसर। ओके, डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं इनके, डायरेक्ट क्वेश्चन मतलब ऐसा भी नहीं घुमा फिरा के।
क्वेश्चन नंबर 80 देखो, P R T is a tangent to a circle with centre O at point R. देखो पी आर टी क्या है, एक टेंजेंट है to a circle with centre O at the point R, R पे टेंजेंट है, ठीक है। तो मतलब ये पी होगा, ये आर होगा, इधर कहीं टी होगा, ठीक है। सेंटर क्या है सर्कल का, ओ। ओके, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। PRT is a tangent to a circle with inter, uh, which with center O at the point R. Diameter SQ of the circle is produced to beat the tangent P. देखो एक डायमीटर है SQ, उसको आगे प्रोड्यूस करके उसको मिलाया गया है P पे, ठीक है। तो कुल मिला के देखो डायमीटर इज आल्सो कॉर्ड, तो ये सेकंड ही हो गया ना, ये सेकंड ही हो गया, तो रूल अभी भी वही फॉलो होगा, क्या कि पी आर का स्क्वायर जो होगा ना वो पी क्यू इंटू में एस क्यू के बराबर होगा। आगे देखो क्या कह रहा है, अच्छा यहाँ एंगल की बात हो रही है। क्यू आर पी 28 है, क्यू आर पी ये 28 है। देखो अगर ये 28 है तो ऑब्वियस सी बात है ये भी 28 होगा, ऑल्टरनेट सेगमेंट। ओके नाउ ये 90 होगा, ये ये 90 क्यों होगा, देखो एस क्यू क्या है, एस क्यू डायमीटर है, और डायमीटर से कभी भी सेगमेंट पे एंगल, सरकमफ्रेंस पे एंगल बनाओगे तो 90 डिग्री होता है। तो ये 90, ये 28, ये कितना आ जाएगा 68, 62। क्या पूछा आपसे, आपसे पूछा था एस पी आर, ये वाला पूछा आपसे। देखो ये हो गया एक्सटीरियर एंगल, ये 62 है तो ये कितना आ जाएगा 118, या फिर ये, ये भी देख लो ना, इन दोनों का सम ये होगा, इसका और इसका सम एक्सटीरियर एंगल है ना, exterior angle sum, exterior angle is equal to sum of other two interior angle. तो ये अगर 38 है तो ये कितना होगा 34, चौंतीस आठ, हाँ 34, 34 इसका आंसर है। ओके, तो ये एंगल से रिलेटेड भी दे सकता है और आपने एंगल से रिलेटेड भी क्वेश्चन कर लिया है। ओके, आई होप कोई दिक्कत नहीं होगी। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 81। देखो एक होता है हमारा डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट, एक होता है हमारा ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट, ठीक है, समझ में आ गया। अब देखो ये सर्कल है मान लो एक, और एक और सर्कल है। अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं तो ये हमारा होता है डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट, और अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं तो ये होता है हमारा ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट, ठीक है। एक होता है हमारा डीसीटी और एक होता है हमारा टीसीटी। डीसीटी बोले तो डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट, टीसी बोले तो ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट। जबरदस्ती इनमें ना आधा आधा घंटा, दो दो घंटा नहीं देना है, दो पैसे की इनकी औकात नहीं है इन क्वेश्चनों की, ठीक है। ये आ, ऐसे होता है। देखो डीसीटी का फॉर्मूला क्या होता है, distance between centre minus R one minus R two का होल स्क्वायर। देखो दो सर्कल होगा, दोनों का रेडियस अलग अलग होगा, ओके। और ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट का फॉर्मूला होता है distance between centre minus R one plus R two का होल स्क्वायर, ठीक है। ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। देखो कई बार ना बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, मैं भी कंफ्यूज हो जाता हूँ कि यहाँ माइनस आएगा, यहाँ यहाँ माइनस आएगा। हमेशा ध्यान रखो कि जो डायरेक्ट, अच्छा एक बात बताओ, थोड़ा दिमाग लगाना कि यहां से यहाँ डिस्टेंस ज्यादा होगा या यहां से यहाँ ज्यादा डिस्टेंस होगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि ये बताओ कि डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट बड़ा होगा या ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट, बहुत बच्चों ने जवाब दे दिया होगा कि ये वाला होगा। अरे गधो, ये वाला होगा। हमेशा ध्यान रखना जो डायरेक्ट होता है ना वो शॉर्टेस्ट होता है। डायरेक्ट क्या होता है? शॉर्टेस्ट होता है। ये चीजें आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि जो डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट है वो शॉर्टेस्ट होता है, ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट बड़ा होगा। अगर ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट बड़ा होगा तो उसकी वैल्यू बड़ी होनी चाहिए। बड़ी होने के लिए ना हमें माइनस बड़ा करना चाहिए, तो ये वाला बड़ा आएगा, ये छोटा आएगा। ओके, उल्टा बोल दिया क्या मैंने? मुझे ऐसा लग रहा है उल्टा बोल दिया मैंने, उल्टा बोल दिया मैंने, ठीक है। ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट छोटा होगा, ठीक है। अब तो देख लो, जैसे अगर मान लो मैंने इसका दस रखा, ये आठ हो जाएगा और यहाँ पे कुछ चार आएगा, ठीक है। सॉरी, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट छोटा होता है और ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट बड़ा होता है, ठीक है। फॉर्मूला याद रखो। क्वेश्चन नंबर 81 देखो क्या कह रहा है, दो कॉमन टेंजेंट है एसी और बीडी, ठीक है, एसी और बीडी दो सर्कल का, और दोनों सर्कल जो है ना वो इक्वल है। देखो यानी इसका रेडियस अगर सेवन है, इसका रेडियस भी सेवन है। आपके पास दे क्या रखा है और रेडियस भी सेवन दे रखा है। एसी बीडी अलग अलग पॉइंट है, आपको पता चल गया होगा एसी डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट है और बीडी डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट है। As so in the figure, if the length of BD, BD का लेंथ दे रखा है, यानी हमारे पास ना ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट दे रखा है, कितना 48। तो बताओ एसी यानी डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट कितना होगा। तो देखो ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट का फॉर्मूला क्या होता है, distance between their centre minus R one plus R two का होल स्क्वायर, यही होता है ना। देखो ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट 48 है, 48 का स्क्वायर स्क्वायर कर देता हूं, इज इक्वल टू डिस्टेंस का square minus R one plus R two का होल स्क्वायर कितना आ जाएगा, 14 का होल स्क्वायर, 14 को उधर ले आओ तो D square is equal to 48 square plus में 14 स्क्वायर, ठीक है, ये आ जाएगा डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट, ठीक है। ये क्या है, सॉरी ये डिस्टेंस बिटवीन देयर सेंटर आ, ये क्या आया है, distance between their centre. I hope कोई दिक्कत नहीं होगी। अब देखो इसको सॉल्व कैसे करेंगे। अब हमें निकालना है डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है simply under root distance between their centre का whole square minus R one minus R two. अब देखो R one minus R two तो सेवन सेवन कट जाएगा, यानी जो डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट आएगा ना वो डिस्टेंस बिटवीन देयर सेंटर के बराबर ही आएगा। तो एक्चुअली में यही आपका डिस्टेंस है और यही डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट है, तो आपको इसको सॉल्व करना है। देखो 48 का स्क्वायर प्लस 14 का स्क्वायर।
48 से ज्यादा ही आंसर आएगा, तो एक ही ऑप्शन है 20, यही 50 यही आना चाहिए, बाकी सॉल्व कर सकते हो। 48 का स्क्वायर कितना होता है? आई थिंक जहां तक मुझे याद है कुछ 2304 होता है ना, नहीं नहीं 2300 कुछ होता है। देखो 16 8 4 का स्क्वायर कर लेते हैं ना, 4 का स्क्वायर 16, 8 का 64, 64, 4 6 4 10 6 6 2304, ओके। और 14 का स्क्वायर कितना होता है? 196। ऐड करोगे 2500 आ जाएगा और 2500 का रूट 50 होता है, ठीक है। बाकी इसको हमें एग्जाम में अगर आता है तो यही इसको सॉल्व करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि अगर आप सॉल्व करते हो दैट मीन्स कि you are just doing, you are nothing, just wasting your time, you are doing nothing. क्योंकि देखो फिफ्टी, uh, 48 आया है, प्लस में है, तो 48 से ऊपर एक ही ऑप्शन है, तो क्यों उसको इतना वो करना। आगे बढ़ो, 17 क्वेश्चन, आ हा हा, such a nice question, previous year के क्वेश्चन है ये सारे, और ये तो मैंने Prime Time 2.0 में भी करवाया है। देखो क्या कह रहा है, समझना, ये टफ नहीं है क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है, समझना इसको। In the given figure PT क्या है, एक कॉमन टेंजेंट है। पीटी कॉमन टेंजेंट है जो सर्कल O1, O2 और O3 तीनों का ही टेंजेंट है। अगर आप देखते हो तो देखो सर्कल 1 को A पे, सर्कल 2 को B पे और सर्कल 3 को C पे टच कर रहा है। आगे देखो ABC respectively, the radius of the small, medium and large circle is 4। देखो इसका है 4, इसका है 6 और इसका है कितना 9, 4 6 and 9। O1, O2, O3 are the center of three circle. आपसे पूछा what is the value of PC, बताओ PC का वैल्यू क्या होगा। देखो अगर आप गौर से देखते हो तो PC क्या है, एक टेंजेंट है, और सेकंड की बात करें तो देखो ये PO1, O2, O3 ये सारे सेकंड है। अगर मुझसे पूछा जाए ना कि डायरेक्ट फॉर्मूला, मैं इसको आगे बढ़ाऊंगा O4 तक, ठीक है। और अब अगर मुझसे पूछा जाए तो मैं ये बोलूंगा कि PC स्क्वायर जो होगा ना वो P, इसको नाम दे देता हूं मैं से, इसका नाम मैं Q दे देता हूं, ठीक है। तो PQ इंटू में PO4, ये होगा PC का फॉर्मूला, ठीक है। ये फॉर्मूला हो जाएगा PC का, क्योंकि देखो बड़े वाले सर्कल को देखो, अभी थोड़ी देर के लिए ना इसको देखना बंद करो, आपको दिखेगा कि बड़े वाले सर्कल के लिए क्या है, ये टेंजेंट है PC, PC क्या है, टेंजेंट है, और बेसिकली PO2 या PO4 क्या है, ये एक सेकंड है। तो सेकंड का फॉर्मूला क्या होता है, P से लेके Q तक और P से लेके O4 तक। क्लियर है। अब हमारा ना सारी मेहनत लगेगी कि PQ कितना होगा और PO4 कितना होगा, ये निकालने में। तो देखो कैसे निकाल सकते हो।
इतना पता है कि ये रेडियस है तो ये भी नाइन, ये भी नाइन, ये सिक्स है तो ये भी सिक्स, ये भी सिक्स, ये चार है तो ये भी चार, ये भी चार। इसको मैं एक्स मान लेता हूं। इस पॉइंट का नाम मैं दे देता हूं से आ, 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 क्या नहीं है यहाँ पे, एल दे देता हूं। चलो पी एल को मैंने एक्स मान लिया, ठीक है। तो अगर मैं यहां देखूं तो पीसी स्क्वायर मुझे नहीं पता कितना है, लेकिन पी क्यू कितना होगा, देखो चार चार आठ छह चौदह छह बीस, ट्वेंटी प्लस एक्स। और पी ओ फोर कितना होगा, सिंपल देखो नौ नौ अठारह, अठारह बारह तीस, चार चौंतीस, चार अड़तीस, thirty eight plus x. Clear है? अगर मैं ये एक्स निकाल दूं ना तो मुझे पीसी निकल जाएगा। अगर मैं एक्स की वैल्यू फाइंड कर दूं तो पीसी निकल जाएगा। ओके, आई होप यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। मैं अगले पेज पे जा रहा हूं, जरा देख लो। अगर आपको अच्छे से याद हो तो हमने ना, ये क्या है, ये ट्रायंगल है। आप बोलोगे सर ट्रायंगल पे क्यों आ गया? देखो देखो, इसके बीच में मैंने एक सर्कल बना दिया, तो सर्कल नहीं भी बनाया तो क्या ही फर्क पड़ता है। अगर मैं एक लाइन खींच दूं यहाँ पे, मान लो A B P Q R में, और ये इससे पैरेलल हो, तो बीपीटी का थ्योरम क्या कहता है, दिस अपॉन में this is equal to this upon में this is equal to this upon में दिस, यही तो कहता है ना। यहां देखना, ये 90 डिग्री होगा। देखो इस वाले ट्रायंगल को देखो, पी बी और ओ टू, पी बी और ओ टू, बी 90 डिग्री होगा, इधर पी ए भी 90 डिग्री होगा, और एंगल पी दोनों में ही कॉमन है, दोनों में ही एंगल पी कॉमन है ना। So what I can say कि ए ओ वन जो है ना बी ओ टू के क्या है, पैरेलल है। तो उस केस में ना, उस केस में उस केस में ध्यान रखना, पी ए अपॉन में P B is equal to P O one upon में P O two is equal to A O one upon में बी ओ टू। ओके, ये इक्वल होंगे, क्यों? क्योंकि भैया ये पैरेलल है, बेसिक प्रोपोर्शनेट थ्योरम का रूल फॉलो होगा। देखो पी ओ वन कितना है, x plus four, P O two कितना है, x प्लस में, देखो जब मैं बात करूंगा पी ओ टू की ना, तो x प्लस चार चार आठ छह चौदह, x प्लस फोर्टीन। ए ओ वन कितना है, चार, ए ओ टू कितना है, देखो सॉरी बी ओ टू कितना है, छह, यानी कि two by three. Cross multiply करते हैं तो three x plus twelve is equal to two x plus twenty eight, इधर आ गया तो x is equal to sixteen आ गया। इसकी वैल्यू ही तो फाइंड करनी थी हमें, आ गया x की वैल्यू सोलह, पुट करो आ जाएगा answer. So P C square is equal to, देखो P C square is equal to बीस प्लस सोलह छत्तीस और अड़तीस प्लस सोलह फिफ्टी फोर। देखो जब ये रूट स्क्वायर उधर जाएगा, इसका रूट तो छह होता है और इसका रूट होता है थ्री रूट सिक्स, ठीक है, नाइन इंटू में सिक्स होता है ना, तो आंसर आ जाएगा PC is equal to eighteen root six. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, लेकिन टफ है, टाइम टेकिंग भी है, आपको आ, सारे कंसेप्ट्स आने चाहिए तो ही आप इसे कर पाओगे। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। देखो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में ना बस आपको इतना ध्यान रखना है कि आमने सामने वाले एंगल का सम 180 होता है, बस। जैसे इसी क्वेश्चन को ले लो, P Q R S is a cyclic quadrilateral, P Q is a diameter. देखो ये P है, ये Q है, ये R है, ये S है। ओके, ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है और PQ डायमीटर है। आगे देखो R P Q, R P Q दे रखा है कितना, 23, ये तो दे रखा है ना, आर पी क्यू 23 दे रखा है। देखो अगर ये 23 है, ये 90 है, कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए आपको इसमें कोई दिक्कत, क्योंकि ये देखो ये डायमीटर था ना, तो ये 90 है, ये 23 है, ये कितना आ जाएगा 57, सॉरी 67। ओके, ये कितना आ जाएगा 67, और क्योंकि ये 67 है तो इन दोनों एंगल का सम 180 होता है, तो उससे आप ये भी निकाल सकते हो 130। पूछा गया आपसे, आपसे पूछा पी एस आर बताओ कितना है, निकाल दिया हमने 130। यानी एक चीज इसने दिया, बाकी सब चीज हम खुद ही निकाल देंगे। यही खास है ज्योमेट्री की, वो एक हिंट देगा तो आप जितना कुछ इससे पकड़ सकते हो पकड़ लो। एबीसीडी एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, देखो ए दे रखा है एक्स, बी दे रखा है फाइव वाई, सी इतना है, डी इतना है, बताओ थ्री एक्स माइनस वाई की वैल्यू कितनी होगी। हमें इतना पता है कि angle A plus angle C 180 होगा और angle B plus angle D ये भी 180 होगा। ओके, तो एंगल ए कितना है एक्स और ये 2x है, तो 3x is equal to 180, x की वैल्यू आ गई 60। जब मैं एंगल बी के बदले रखता हूं 5y और एंगल डी के बदले रखता हूं y is equal to 180, that means कि 6y is equal to 180, y is equal to 30। Okay, x 60 आया है, y 30 आया है। क्या पूछा आपसे, 3x यानी 60 into 3 180 minus y, y कितना है 30, 180 minus 130, sorry 180 minus 30 150 होगा। ये आसान क्वेश्चन था। आपने अगर गौर किया होगा ना, मैंने ना इस ज्योमेट्री में सारे टाइप्स कवर किए, हर चाप हर चैप्टर में ना जितने भी टाइप्स पॉसिबली है ना मैंने सारे कवर किए हैं, छोड़ा नहीं है कुछ भी। अगर आप इस पे अच्छे से ट्रस्ट करके जाते हो ना कोई भी एग्जाम देने, बहुत फायदा होगा। PQRS is a cyclic quadrilateral.
देखो सिंपल, देखो पी क्यू आर एस एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, सर्कल ना भी बनाओ तो कोई फायदा नहीं, बस हमें पता है कि प्रॉपर्टीज इसकी क्या है। आमने सामने वाले एंगल का सम 180 होगा। P is 3 times of R, ये अगर x है तो ये 3x है और इन दोनों का सम हमें पता है 180 है, तो 3x plus x 4x is equal to 180। तो x की वैल्यू कितनी आ गई, 45। दैट मीन्स कि ये 45 है, ये 135 है। एक लाइन ना आंसर ला देता है। आगे देखो, S is 4 times of Q, अगर ये y है तो ये 4y है और इन दोनों का सम 180 होगा, तो y की वैल्यू 36 आ गई, तो ये आ गया 144 और ये आ गया 36। क्या पूछा आपसे, angle S plus angle R, 144 plus 45, 189 is your answer. इतना आसान है। In circle of a quadrilateral, देखो होगा क्या, एक सर्कल दे देगा और आपसे बोलेगा in circle of a quadrilateral, sorry एक क्वाड्रिलेटरल दे देगा, इसके अंदर एक सर्कल दे देगा। ध्यान रखना यहां ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल नहीं है, ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल नहीं है, यहां क्वाड्रिलेटरल के अंदर सर्कल है। सर्कल के अंदर क्वाड्रिलेटरल होना तो बोलेंगे हम, तो बोलेंगे हम कि भैया ये आ, मतलब साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, बट ये नहीं है। इसमें क्या होता है ना, देखो बेसिकली अगर मान लो मैं ए बी सी डी एक पॉइंट ले लेता हूं, अगर आप गौर से देखोगे ना तो जैसे इसको नाम मैं पी दे देता हूं, इसको क्यू और इसको आर और इसको एस, ठीक है, ये टच होके जा रहा है, बस ध्यान रखना। ए क्यू और ए पी क्या है, टेंजेंट है, और टेंजेंट की ना एक खासियत होती है कि अगर पर्टिकुलर बाहर किसी भी एक पॉइंट से खींचते हो ना आप ये, तो ये और ये बराबर होता है, ये और ये बराबर होता है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने इसको एक्स लिया तो ये भी एक्स होगा, अगर ये वाई लिया तो ये भी वाई होगा, अगर ये जेड लिया तो ये भी जेड होगा, ये डब्ल्यू लिया तो ये भी डब्ल्यू होगा। ओके, अब अगर आप गौर से देखते हो तो देखो ये रहा एक्स, ये रहा एक्स, ये डब्ल्यू, ये डब्ल्यू, ये जेड, ये जेड, ये वाई, ये वाई। अगर आप गौर से देखोगे तो आप देखोगे कि ए बी प्लस सी डी यानी अपोजिट साइड जो है ना उसका सम वो इक्वल है ए डी प्लस में बी सी के। तो कभी भी अगर एक सर्कल के अंदर एक सर्कल के सॉरी एक क्वाड्रिलेटरल के अंदर सर्कल होना, अपोजिट साइड का जो सम होता है ना वो इक्वल होता है। ध्यान रखना अपोजिट साइड का सम जो होता है वो इक्वल होता है। दैट मींस कि this plus this is equal to this plus this. Okay है। अब देखो a circle touches all four sides of a quadrilateral. A B दे रखा है कितना, 18, बीसी कितना दे रखा है 21, एडी कितना है 15, सीडी पूछा है तो x is equal to 36 minus 18, कितना आसान है, लेकिन उसके पीछे की कहानी देखो। अगर आपको आता है ना, आप ऐसे निकाल दोगे, नहीं तो फिर तो ढूंढते रह जाओगे। 87 देखो, If the arc of a circle of radius 30 centimeter has a length of 19 centimeter। देखो एक होता है हमारा लेंथ ऑफ एन आर्क, जैसे मान लो मैंने ना एक एंगल बना दिया एक सर्कल के अंदर से, से 60, ओके, तो ये पूरा सरकमफ्रेंस है। ये क्या है? ये पूरा सरकमफ्रेंस है ये, बट पर्टिकुलर एंगल के सामने अगर मैं देखता हूं ना तो ये हमारा आर्क होता है। क्या होता है? आर्क होता है। जैसे ये और ये, ये आर्क होता है। और लेंथ ऑफ एन आर्क, या यूं कह लो आर्क का जो फॉर्मूला होता है ना, वो होता है 2 pi r into theta by 360। Okay, ये फॉर्मूला होता है आर्क। अब इसमें क्या दे रखा है? A circle of radius 30 centimetre has a length of 19 centimetre. देखो आर्क का लेंथ है 19 और रेडियस कितना है 30। आपसे पूछा है बताओ एंगल कितना होगा। देखो आर्क कितना है 19, तो 19 is equal to 2 pi r theta by 360। ठीक है, देखो 0 से 0 कटा, 3 से कटा 12, 2 से कटा 6, 2 से कटा 6, 11 से कटा 3। Okay, so theta is equal to 19 into में 21 अपॉन में 11, 400 में से एक, 399 अपॉन में 11, तो 11 तिया 33, छिया 36 पॉइंट समथिंग आएगा। ये इतना आसान है, आपको ये फॉर्मूला पता होना चाहिए। Oh, this is such a nice question. क्या है ना, दिक्कत आजकल बच्चों को पढ़ने के साथ पता क्या है कि वो लोग ना आंसर के पीछे भागते हैं रेदर देन कि सीखे कि ये तरीका क्या है। अब मैक्सिमम टीचर्स आपको क्या करवाएंगे ना, ऐसे बता देंगे कि अगर यहां है, दो क्वाड्रेंट के बीच में है, तो इसका जो रेडियस होगा इतना होगा, आर का इतना होगा, और ऐसे करके आपको ऐसे 10 फिगर बना देंगे। अब 10 फिगर बनाने के बाद देखो आप 10 फिगर को तो याद कर नहीं सकते हो, तो एग्जाम में अगर आ जाता है ना तो आप गलत करके आ जाओगे, है ना। आज आपको इसको बेसिक ही समझा दूंगा ये है क्या, समझना, ठीक है। ऐसे हमने दो क्वेश्चंस लिए हैं। क्या कह रहा है, in the given figure PQRS is a square. PQRS क्या है? एक स्क्वायर है। क्वेश्चन दिख रहा है ना? अच्छा थोड़ा ऊपर है आज, एक्चुअली मुझे भी नहीं पता चल रहा है। अभी ठीक, हाँ अभी ठीक है, रुको एक बार ना मैं ये करता हूँ।
अब आ जाएगा, ठीक है, अब पूरा फिगर ही आ रहा है, ठीक है। चलो मैंने थोड़ा वो कर दिया है। तो देखो in given figure P Q R S क्या है, एक स्क्वायर है, ओके। साइड कितना है, आठ centimetre. P Q S, P Q S and P Q R, ये एक क्वाड्रेंट है। ये जो दो आप देख रहे हो ना ऐसे ऐसे जाते हुए, ये और ये क्या है, ये और ये क्वाड्रेंट है, ओके, ये और ये क्या है, क्वाड्रेंट है। तो circle is placed touching both the quadrants, ये हर जगह टच कर रहा है, क्वाड्रेंट को भी, इस क्वाड्रेंट को भी, इसको भी। What is the area of the circle, हमें ना इसका एरिया निकालना है। देखो कितना आसान होगा। एक काम करते हैं, इसके रेडियस को ना मैं, इसके रेडियस को मैं आर मान लेता हूं, अगर कोई दिक्कत ना हो तो। इसके रेडियस को मैंने क्या मान लिया, आर, कोई दिक्कत। अब इस पूरे को मिला देता हूं, समझना मैं क्या कर रहा हूं। मैंने क्या किया, इस लाइन को सीधा मिला दिया। अब देखो पी से एक लाइन खींच देता हूं आर पे, बिल्कुल सेंटर पे टच हो रहा, क्लियर है। एक बात बताओ, अब इसका नाम मैं देता हूं से ए दे देता हूं इसका नाम, और इसका नाम दे देता हूं बी। अगर मैं बाहर फिगर बनाऊंगा ना तो ऐसा कुछ फिगर बनेगा, ये पी है, ये ए है, ओके, और ये बी है। बी जो है ना सेंटर है, बी क्या है, सेंटर है, ये चीजें ध्यान रखना, ओके। अब एक बात बताओ, पी से लेके क्यू तक आठ था ना, पी ए कितना होगा? आप बोलोगे हाफ कर दो। हाफ क्यों किया, ऑब्वियस सी बात है, दोनों के बीच में है, दोनों के बीच में है, तो ये कितना है, चार है। अब अगर मैंने इसको आर माना है, इसके रेडियस को आर माना है, तो ऊपर वाला भी आर होगा। तो कुल मिला के देखो, इस पूरे में से अगर मैं आर घटा दूं, अगर इस पूरे में से आर घटा दूं तो हमारा ये वाला पार्ट आ जाएगा एट माइनस आर। आप बोलोगे हाँ सर बिल्कुल आ जाएगा, क्योंकि ये मैंने आर माना था तो ये बचा हुआ पार्ट क्या होगा, एट माइनस आर। अब एक बात बताओ, अगर मैं इन ये वाला जो लाइन था पी, पी से लेके ओ तक, समझना मैं इसको एक बार रफ कर रहा हूं, पी से लेके ओ तक अगर मुझे खींचना हो, जैसे पी से लेके यहां तक मान लो इधर तक खींचना हो, तो ये क्या है, ये वाला जो पार्ट है ये तो सिंपल रेडियस है ना, इस क्वाड्रेंट का रेडियस होगा ये, ये आठ है, और यहां से यहां तक का जो पॉइंट होगा वो आर होगा। तो क्या मैं इसको कह सकता हूं ये एट प्लस आर होगा? बिल्कुल कह सकता हूं। अब देख लो आप, ये एट प्लस, एट प्लस आर है, ये एट माइनस आर है, ये एट है, और ये नाइनटी डिग्री का लाइन भी खेल खींच रहा था, तो क्या होगा, 8 प्लस आर का whole square is equal to 8 minus R का होल स्क्वायर प्लस में 4 का स्क्वायर 16। ओके है, नाउ देख लो 64 प्लस आर स्क्वायर प्लस में 16 are is equal to 16 plus में R square minus 16 R plus में 16। Okay, R square sorry 64 आएगा, R square R square cancel, 64 से 64 कैंसिल, ये 16 आर इधर आएगा, 32 R is equal to 16, R की वैल्यू आ गई 1/2। ओके ओके, आर की वैल्यू कितनी आ गई 1/2। अब मैं बताता हूं कि आप इसको कहां से शुरू कर सकते थे। कभी भी दो क्वाड्रेंट के बीच में एक सर्कल बने तो उसको हम बोलेंगे आर बाई थर्टी टू। ठीक है, अब इसको याद कर लेना या तो, क्योंकि देखो आर था आठ, sorry eight by sixteen, R by sixteen, eight by sixteen करोगे, बट ये चीजें याद नहीं रहती, ये चीजें याद नहीं रहती। ट्रस्ट मी, मैंने एग्जाम दिया कई बार दिया है, टीचर को याद रहेगा क्योंकि हमारा काम है ये बार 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 करना, बट बच्चों को याद नहीं रहता। बेवजह मूर्ख मत बनो, ओके, कि हाँ भैया टीचर ने तो ऐसे ट्रिक्स करवा दिया। अरे टीचर का ये काम है, आप वो मेथड अप्लाई करो जो एग्जाम हॉल में अटेम्प्ट कर पाओ। अब देखो हमें इसका एरिया निकालना है। एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, पाई यानी twenty two by seven, R कितना था one by two, one by two, तो वन बाई फोर कट गया eleven two, eleven by fourteen is your answer. बहुत प्यार से आता है। इसी पे बेस्ड एक और क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन हमने Prime Time 2.0 में करवाया हुआ है। In the given figure P Q R S एक स्क्वायर है, ये भी देखो ये स्क्वायर है ऑफ साइड 20 सेंटीमीटर, PQRS कितना है 20 सेंटीमीटर है। S R is extended to a point two, S R को टी तक एक्सटेंड किया गया है। If the length of Q T, देखो QT जो है ना वो 25 है, QT की लेंथ कितनी है 25 है, ध्यान रखना QT की लेंथ 25 है। Then what is the distance between the centre of O1 and O2? आपसे पूछा गया है O1 और O2 के बीच का डिस्टेंस बताओ, ये बताओ निकाल सकते हो क्या? मैं क्या करता हूं समझना, O2 के पैरेलल में एक लाइन खींच देता हूं यहाँ पे से T, और इसको भी मिला देता हूं, ठीक है। ध्यान रखना मैं क्या कर रहा हूं, ये हमारा O1 है, ये हमारा O2 है, ये T है जो मैंने खींचा है, ठीक है। समझना इसके रेडियस को मैंने R मान लिया है, तो ये वाला पार्ट भी R होगा। अगर मैंने इस वाले पार्ट को R ले लिया है तो इस वाले पार्ट को भी, ये भी क्या होगा R होगा। अब क्योंकि PS 20 था, ये पूरा 20 था, तो आपको पता होगा इसका रेडियस कितना आएगा, बड़े वाले सर्कल का रेडियस कितना आएगा बताओ, बड़े वाले सर्कल का रेडियस 10 आ जाएगा। सिंपल सी बात है, एक उसके अंदर है ना, ये एक स्क्वायर के अंदर है तो रेडियस हाफ हो जाएगा साइड के, तो 10 है, ये भी 10 होगा। अब अगर मैं इसे मैं आर घटा दूं तो ओटी हमारा आ जाएगा 10 माइनस आर।
टेन माइनस आर, कोई दिक्कत? ये हमारा टेन माइनस आर आ चुका है। ओके, अब देखो टी आर कितना होगा, ये जो मैं पूछ रहा था टी, सॉरी, ये वाला पॉइंट का नाम दिया था हमने टी, टी ओ टू कितना होगा? तो देखो टी ओ टू सबसे पहले ये यहां से यहां तक तो दस होगा, यहां से यहां तक टेन होगा, ये हमें निकालना पड़ेगा। ये कैसे निकालोगे? देखो ये ट्वेंटी फाइव है, ये ट्वेंटी फाइव है, ये ट्वेंटी है। ओके, तो बाय पाइथागोरस, बाय पाइथागोरस अगर ये ट्वेंटी फाइव है, ये ट्वेंटी है, ये नाइनटी डिग्री होगा। आप बोलोगे सर ये नाइनटी डिग्री कैसे होगा? अरे स्क्वायर है, स्क्वायर को आगे एक्सटेंड किया गया है, तो ये नाइनटी है तो ये भी तो नाइनटी होगा ना। अब देखो ये पच्चीस है, ये बीस है, तो बाय पाइथागोरस से निकाल सकते हो, कितना आ जाएगा? पैंतालीस इंटू पांच, दो सौ पच्चीस, पंद्रह आ जाएगा। आर टी कितना है? फिफ्टीन है, समझना आर टी कितना है? फिफ्टीन है। ओके, आर टी हमारा फिफ्टीन आ गया है। ये वाला पॉइंट क्या होगा? यहां से यहां तक, यहां से यहां तक बेसिकली इस छोटे वाले का रेडियस होगा, छोटे वाले का रेडियस होगा जो हमने आर माना था, जो हमने आर माना था एक्चुअली में। अब देखो आर की वैल्यू क्या है। एक राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर एक सर्कल हो तो उसको हम इन सर्कल कहते हैं, और इन सर्कल का जो रेडियस होता है उसको हम इन रेडियस कहते हैं, और इन रेडियस का फॉर्मूला होता है perpendicular plus base minus hypotenuse upon में टू। याद है, भूल गए हो? परपेंडिकुलर कितना है? बीस, बेस कितना है? पंद्रह, पैंतीस, पैंतीस में से पच्चीस, दस बटे में दो, पांच, इसका रेडियस आ गया पांच। तो यहां से यहां तक पांच है, समझना, यहां से यहां तक इसका रेडियस कितना है? पांच है। देखो यहां से यहां तक तो साइड का आधा हो जाएगा दस, और यहां से यहां तक कितना हो जाएगा? पांच। बेसिकली हमने ये भी निकाल दिया फिफ्टीन, ये कितना आ जाएगा? पंद्रह आ जाएगा। ओके, पंद्रह आ जाएगा। अभी एक बात बताओ, अगर मैंने आर की वैल्यू पांच निकाल दी तो क्या मैं इसको सीधा पांच नहीं लिख सकता? ये टेन माइनस आर था ना, ये यहां से यहां तक टेन था, तो टेन में से मैंने आर घटा दिया यानी पांच घटा दिया तो ये पांच आ गया। अब एक बात बताओ, ये पांच है, ये पंद्रह है, तो ये कितना आ जाएगा? पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, पांच का स्क्वायर पच्चीस, two fifty is your answer, five root ten. ये इतना आसान है क्वेश्चन, ठीक है, लेकिन आपको ना सारे कंसेप्ट आने चाहिए। एक बार पीछे जाओ और दोबारा देखो, इतना आसानी से समझ में नहीं आएगा। एक बार पीछे जाके फिर से देखो कि कैसे कैसे मैंने फिगर ड्रॉ किया और क्या क्या करवाया है। ओके, चलो क्वेश्चन नंबर कोसेंट्रिक सर्कल पे कुछ क्वेश्चंस है वो देख लेते हैं। सबसे पहले तो कोसेंट्रिक सर्कल क्या होता है? जब दो सर्कल का रेडियस सेम हो, जब दो सर्कल का रेडियस सेम हो, ठीक है, जब दो सर्कल का रेडियस सेम हो। फॉर एग्जांपल ये एक सर्कल है, एक और मैंने इसके अंदर बना दिया, इन दोनों का सेंटर क्या है? सेम है, दोनों का सेंटर सेम है। आपसे कोसेंट्रिक पे एक ही टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है। यहां से यहां पे ना एक आपको दे देगा, ये बोलेगा।
कि दूसरे वाले सर्कल का जो कॉर्ड है ना, बड़े वाले सर्कल का जो कॉर्ड है वो छोटे वाले सर्कल का, छोटे वाले सर्कल के टेंजेंट है। छोटे वाले सर्कल का क्या है, टेंजेंट है। तो बताओ इसकी लेंथ कितनी होगी। तो ध्यान रखना बस इतना कि ये छोटा वाला आर है, ये बड़ा वाला रेडियस आर है, अब ये निकल जाएगा आपका R square minus R square, ये यहाँ से यहाँ निकलेगा। ओके, तो जो लार्जेस्ट कॉर्ड होगा, यानी ये वाला जो कॉर्ड होगा, ये double of R square minus R square. Okay, यही कंसेप्ट यूज होता है और यही क्वेश्चन कोसेंट्रिक पे पूछा जाता है बार बार, बाकायदा आप देख सकते हो। क्या है, the radius of two concentric circle are x and sixteen, six and twenty six, ये रेडियस दे रखा है। P and S are the points on the larger circle, Q and R are the points on the smaller circle. और एक होता है जब बीच से पार हो रहा होता है, चलो एक टाइप तो ये दे देगा, एक और टाइप दे सकता है। देखो दूसरा टाइप क्या दे देगा, ये एक सर्कल है, ये एक सर्कल है, यहां से एक लाइन खींच दिया, ओके, यहां से एक लाइन खींच दिया। उस केस में भी ध्यान रखना, जब आप इससे सीधा खींचोगे ना ये वाला लाइन, ठीक है, तो ये इसको दो पार्ट में डिवाइड करें, तो ये वाला बेसिकली छोटा वाला आर होता है, ये वाला बड़ा वाला आर होता है। ओके, बाकी फॉर्मूला आप लगा ही सकते हो, डिस्टेंस दे देगा। ओके, चलो जैसे यही वाला क्वेश्चन देखते हैं, समझ में आ जाएगा। क्या कह रहा है, the radius of two concentric circle are x centimetre and six twenty six centimetre. ये एक सर्कल है, एक ये छोटे वाले का एक्स है, बड़े वाले का 26 है, बताने की जरूरत नहीं है, दिख रहा होगा। P and S are the points on the larger circle, Q and R are the points on the smaller circle. PQRS एक स्ट्रेट लाइन है, P Q R S ये क्या है, एक स्ट्रेट लाइन है, सच दैट QR 40 है। देखो अगर QR 40 है, अगर मैं बीच से खींच दूं तो ये वाला लाइन कितना आ जाएगा 20, और सेंटर से खींच दूं तो इस हाइट को, ठीक है, इस हाइट को हमें एज्यूम मानना पड़ेगा कितना होगा। अब जरा गौर से देखो, QR कितना था 20 और PS, PS कितना था 48, 48 दैट मींस कि इस वाले लाइन को अगर मैं करूं तो ये 24 हो, ठीक है। देखो यहां से यहां तक जब मैं लेता हूं ना, समझना, जब मैं इस O से लेके S तक जाता हूं तो बड़े वाले का रेडियस होता है, जब मैं O से लेके Q तक आता हूं तो छोटे वाले का रेडियस होगा। बेसिकली छोटा वाला रेडियस X है और बड़ा वाला रेडियस 26 है, और ये 90 डिग्री होता है और दो पार्ट में डिवाइड करता है, ये हमने सर्कल के रूल्स में पढ़ रहा है। अब देखो ये 26 है, ये 24 है, तो बाय पाइथागोरस ये कितना आएगा 10, ये 10 आ जाएगा ना, ये तो आपको आना चाहिए बाय पाइथागोरस। 10, 24 और 26 क्या है, 10, 24 और 26 पाइथागोरस ट्रिपलेट है। देखो 26 का स्क्वायर माइनस 24 का स्क्वायर, इससे आप यहां पे 10 निकाल दोगे। अब एक बात बताओ, ये 10 है, ये 20 है, तो ये कितना आ जाएगा 20 का स्क्वायर 400 और 10 का स्क्वायर 100, 500 का रूट कर दो, 500 का रूट क्या होगा 10 root five, 10 root five is your answer. ये इतना आसान है, बार बार आएंगे तो इसको मिस नहीं कर सकते आप, बिल्कुल मिस नहीं कर सकते।
The chord PQ of a circle C1 of radius 9.25 centimeter touches another circle C2 that is concentric to C1। देखो एक कॉर्ड है PQ, मैंने भी थोड़ी देर पहले जो बताया था वही है। तो chord PQ of a circle of C1 of radius 9.2 centimeter touches another circle C2 that is concentric to C1। इसको टच कर रहा है कॉर्ड, ये कॉर्ड है PQ, इसको टच कर रहा है, ओके। और बड़े वाले का जो रेडियस है, ध्यान रखना, बड़े वाले का जो रेडियस है ना, बड़े वाले का रेडियस है 9.25 आर, और छोटे वाले का जो रेडियस है ना वो है 3 सेंटीमीटर। आपसे बोला, बोला गया है बताओ PQ की लेंथ कितनी हो, तो हमें बस इतना पता है ये इसको दो पार्ट में डिवाइड करेगा। क्या करेगा, ये दो पार्ट में डिवाइड करेगा, ओके। अब देखो हमें निकालना है PQ, इसका नाम दे देते हैं O और इसका नाम मैं O1 दे देता हूँ सेंटर। हमें इतना पता है PO1 9.25 है, O1 और O2 3 है। हमें निकालना है PO, तो PO क्या आ जाएगा, PO आ जाएगा अंडर रूट PO1 का स्क्वायर यानी 9.25 का whole square minus OO1 यानी 3 का स्क्वायर। क्लियर है? 9.25 का स्क्वायर 3 का स्क्वायर, सिंपल कर दो आप इसको सॉल्व। अब बच्चे सॉल्व करने लग जाते हैं, सॉल्व नहीं करना। 6.25 12.25, a minus b a plus b। अब इसको सॉल्व करना है और इसको सॉल्व करना महाभारत है। देखो कैसे करोगे, 6.25 इंटू में 9 3 12, और ऑप्शन भी क्लोज है 12.25। एक काम करते हैं, पहले तो मैं ना 4 जीरो लगा देता हूं नीचे ताकि पॉइंट हट जाएगा। तो पॉइंट तो हट गया ना, पॉइंट सारे हट चुके हैं, पॉइंट सारे ही हट गए हैं, ठीक है। अब देखो 625 बाहर आके ये 100 बचेगा। 625 का रूट क्या होता है 25, और 1225 का रूट क्या होता है 35, यही तो होता है ना। 35 का स्क्वायर 1225 होता है, होता है ना, 9 25 30 होता है, ठीक है। नाउ ये हमारा बेसिकली पीओ आया है। पीओ कितना आ गया, 25 इंटू पैंतीस, तो 625, 875, ठीक है। तो 100 से करोगे तो 8.75, 8.75 जो आया है ना वो पीओ आया है। तो पीक्यू क्या होगा, डबल। जब आप 8.75 का डबल करोगे तो 17.5 आएगा, ठीक है। ये इसका आंसर है। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था।
क्वेश्चन नंबर 28 देखो, कुछ मिसलेनियस के क्वेश्चंस करते हैं जो हमने ऐसा नहीं है पहले नहीं किया है, पहले भी कर रखा है। तो उससे पहले ना कुछ कंसेप्ट है आपको मैं बता देता हूँ। जैसे एक सर्कल, ये एक ट्रायंगल है ए बी सी, ओके। अगर मान लो मैंने ना ए से एक लाइन खींच दिया डी पे, इस तरीके से कि बी डी और डी सी का रेशियो है मान लो six is to five, okay. BD और डीसी का रेशियो क्या है सिक्स इज टू फाइव। तो उस केस में ना इनका जो एरिया का रेशियो भी होगा ना वो सिक्स इज टू फाइव ही होगा, ध्यान रखना। जो बेस का रेडियस, बेस का रेशियो होता है ना वही एरिया का रेशियो होता है। पहला चीज, जो बेस का रेशियो होता है वही एरिया का रेशियो होता है। कैसे पता चलेगा? मीडियन को याद करो। मीडियन दो पार्ट में डिवाइड करता था, बिल्कुल मिड में आता था, वन इज टू वन होता था और एरिया भी बराबर होता था। तो, तो जो बेस का रेशियो होगा वही आपका साइड का रेशियो होगा, सॉरी एरिया का रेशियो होगा। तो अब जैसे इस क्वेश्चन को ले लो, area of A B C, AD is the median. समझना बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। एक ट्रायंगल है A B C, AD is the median. अब देखो एडी इसको दो पार्ट में डिवाइड कर रहा है, मीडियन है तो दो पार्ट में डिवाइड करेगा। G is a point on AD, AD पे एक पॉइंट है जी, सच दैट एजी और जीडी का रेशियो है two is to one, two is to one. AG और जीडी का रेशियो क्या है टू इज टू वन। आपसे पूछा है बताओ भैया एरिया ऑफ एबीजी, ये वाला एरिया और area of ABC, area of ABC पूरे का एरिया बताओ कितना होगा। तो समझना इस चीज का, मुझे बस इतना पता है जो मैंने अभी आपको बताया है कि अगर ये टू इज टू वन है तो अगर मैं ए डी बी ट्रायंगल देखूं, उस वाले पार्ट को तो बिल्कुल भूल जाओ, इस वाले पार्ट को देखो तो अगर इसका एरिया टू है तो इसका एरिया वन होगा, होगा ना। तो ए बी जी का एरिया कितना है टू, ओके। अब एक बात बताओ, ये टू है ये वन है, तो इस पूरे वाले का एरिया थ्री है, इसका पार्ट भी, इसका भी तो एरिया थ्री हो जाएगा ना, क्योंकि मीडियन दो पार्ट में डिवाइड करता है। तो अगर मैं पूरे ट्रायंगल का एरिया वो तो, तो पूरे पूरे ट्रायंगल का एरिया क्या आ जाएगा सिक्स ना। बताओ एबीजी और एबीसी का रेशियो क्या है वन इज टू थ्री, ये इसका आंसर। कितना आसान है, दिमाग लगाओ सब हो जाएगा। अगला देखो, in triangle ABC P is a point on BC. देखो in triangle ABC P is a point on BC such that BP और पीसी का रेशियो, बीपी और पीसी का रेशियो टू इज टू थ्री है। Q is the mid point of BP, BP का मिड पॉइंट है Q। देखो जैसे ही मैंने यहां पे मिड पॉइंट खींचा ना, तो अब देखो ये तीन था, ये वन था, ये वन था, क्योंकि दो को हमने दो हिस्से में डिवाइड कर दिया, वन इज टू वन। तो आपसे क्या पूछा है, the area of A B Q, A B Q का एरिया, अगर ये वन है तो ये वन होगा इसका area, and A B C, A B C यानी पूरा, पूरे का एरिया क्या आ जाएगा तीन दो पांच और एक छह, one ratio six. A B C, sorry five five five.
काहे कि देखो ये वन है, ये वन है, ये थ्री है, वन वन टू और थ्री फाइव। सिंपल हमने एरिया को इसी रेशियो में डिवाइड कर दिया, तो one is to five is your answer, option number A. Okay, last question geometry का नाइनटी फोर्थ क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। The length and breadth of a rectangle are 8 centimeter and 6 centimeter. The rectangle is cut on its four vertices such that the resulting figure is a regular octagon. देखो क्या है, हमारे पास ना एक रेक्टेंगल है, से दिस वन, इसके ना वर्टिसेस से कट करना है हमें। जैसे मान लो यहां से कट किया, यहां से कट किया और इसको ऐसे मिला दोगे, यहां से कट किया, यहां से कट किया, ऐसे मिला दोगे, यहां से कट किया, यहां से कट किया, ऐसे मिला दोगे। मतलब ये पेपर था और ऐसे ही इसको कट कर दिया। अब देखोगे ये ऑक्टागन बन गया, बन गया ना ऑक्टागन। तो आपसे ये पूछा गया है कि बताओ साइड ऑफ ऑक्टागन कितना होगा, यानी ये वाला जो पार्ट है, जैसे ये है, ये ए है, ये भी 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 ए है और ये भी ए है, ये ऑक्टागन ये साइड है। ओके, सारे बराबर हो क्योंकि रेगुलर ऑक्टागन की बात हो रही है, ठीक है। आ, मैं बार बार कहता हूं जब भी एग्जाम में आएगा ना तो रेगुलर ऑक्टागन, रेगुलर पॉलीगन की ही बात करेगा वो। ठीक, तो ए ए ए है। ठीक, अब जरा गौर से देखना, ये आठ था, ये छह था। जब आप कट करोगे ना, इधर से कुछ करोगे कट, इधर से कुछ करोगे कट, ठीक है, मतलब ये दोनों दोनों साइड से आपको बराबर काटना पड़ेगा, इधर से भी और इधर से भी बराबर काटना, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल ये काट, ये कितना होगा, ये हो जाएगा बेसिकली छह में से एक घटा दो, जो भी बचेगा उसका हाफ कर दो। आप बोलोगे सर ये कैसे किया आपने, अरे भाई देख ये पूरा छह था, पूरा छह था ना, ये वाला पार्ट हटा दे, सिक्स माइनस ए, जो बचा है उसको दोनों को बराबर दे दे, six minus A by two, six minus A by two. तो ऐसे ही इस वाले साइड को ले लो, ये एट था, आठ में से ए तो यहीं आएगा ना, तो ये वाला पार्ट क्या होगा, सबसे पहले एट में से ए घटा दो, जो बचेगा उसका हाफ कर दो, eight minus A by half. अब एक चीज ध्यान रखना, ये वाला जो अगर आप इस वाले साइड को देखो जो हमने कट किया है, कट करके मान लो मैं इधर रखता हूं, ये वाला हमारा ए होना चाहिए, ये होना चाहिए six minus A by two और ये होना चाहिए एट माइनस ए बाई होना चाहिए ना, और ये 90 डिग्री था, क्यों, क्योंकि ये रेक्टेंगल का शेप था तो ये 90 डिग्री होगा ना। ठीक, अब निकाल दो, लगा दो बाय पाइथागोरस, क्या हो जाएगा, सिक्स माइनस ए का होल स्क्वायर, सिक्स माइनस ए का होल स्क्वायर अपॉन में फोर प्लस में एट माइनस ए का होल स्क्वायर प्लस में four is equal to A square.
क्लियर है ना? Now 36 plus a square minus twelve a plus में 64 प्लस में a square minus sixteen a is equal to four a square. ये फोर उधर लेके चले, कोई दिक्कत? अब इन सबको उधर ले जाओ, देखो ए स्क्वायर और a square, two a square उधर जाएगा तो four a square minus a square, two a square minus twelve a minus twenty six a plus twenty eight a, thirty six sixty four hundred है ना, माइनस हंड्रेड, ये आ गया, ठीक है। ए सब में टू सब में कॉमन आ रहा है तो a square plus fourteen a minus fifty is equal to zero. Answer ये देख लो कि सबके सब पॉइंट में आ रहे हैं, आई मीन रूट में आ रहे हैं, दैट मीन्स किसका परफेक्ट रूट तो पॉसिबल नहीं है, तो x की वैल्यू वाला लगाओ, x is equal to minus b plus minus b square, जब आप 14 का स्क्वायर करोगे तो 196 माइनस फोर ए सी अपॉन में, ओके, तो ये तो प्लस हो जाएगा दो सौ, तीन सौ, three ninety six, three ninety six, three ninety six, three ninety six चार के टेबल में आता है, सोलह के टेबल में आता है क्या? नहीं, छह, छह में आता है, तो सिक्स इंटू छह छह छत्तीस तिरसठ, हाँ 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 हाँ, ये आ गया। एक्चुअली बेसिकली देखो x इज इक्वल टू आया है minus fourteen plus minus three ninety six upon में टू। अब देखो इसको ना हम प्लस ही लेंगे, क्यों? क्योंकि ये ऑलरेडी माइनस में है तो साइड कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, ओके। तो आंसर आएगा under root three ninety six minus fourteen upon में टू, ओके। अब थ्री नाइनटी सिक्स का रूट क्या, क्या होता है? ये चार के टेबल में आता है, तो ninety nine into four, ninety nine यानी eleven, nine into four, six root eleven, six root eleven minus fourteen upon में टू, टू अगर इधर गया तो three root eleven minus seven is your answer, option number A. Okay है, बहुत ही बढ़िया वो रहा है। आई होप, अभी देखो अभी तक मुझे नहीं पता साउंड की क्या हालत है, ठीक है, अगर साउंड इधर उधर भी है तो थोड़ा एडजस्ट कर लेना, बट आई डोंट थिंक कि बहुत खराब होनी चाहिए, बहुत पैसे लगाए हैं मैंने इसमें यार, ठीक है। देख रहे हो आज, और आज की जो क्लास हो रही है ना, पंखा बंद करके लिया है मैंने क्लास गर्मी में, क्यों? क्योंकि इसका नॉइज कैंसिलेशन उतना अच्छा नहीं है, तो अगर इतना कुछ हो रहा है तो कर दो यार, ठीक है। चलो मिलते हैं अगली क्लास में, मेंसुरेशन करेंगे, ठीक है। Thank you so much.